JS Education online channel के माध्यम से मैं जितेंद्र सिंह आज आपके सामने लाया हूं बीएड प्रथम और द्वितीय वर्ष के लिए जो आपके पाठ योजना होती है उसके बारे में चर्चा करने का हम यहां पर शुरुआत करेंगे। पाठ योजना पर हम चर्चा करेंगे मुख्य रूप से, जिसे इंग्लिश में लेसन प्लान बोलते हैं। इन लेसन प्लानों की बहुत महत्वपूर्ण आवश्यकता होती है आपके बीएड के कोर्स को पूरा करने के लिए। जब आपकी टीचिंग आपके किसी इंटर कॉलेज या जूनियर हाई स्कूल में कराई जाती है तो वहाँ पर आपसे लेसन प्लान बनवाने को कहा जाता है और वो लेसन प्लान आप यहाँ पर आज बनाना सीखेंगे। आपके पास जो दो शिक्षण विषय होते हैं यानी टीचिंग सब्जेक्ट होते हैं, उनके दो इस तरीके की नोटबुक होती है। मान लीजिए हिंदी है आपके पास और आपके पास सामान्य अध्ययन का एक सब्जेक्ट आपने चूज किया है। इन विषय को सेलेक्ट करने का जो तरीका है वो हमने अपनी पिछली वीडियो में जहाँ पर हमने सिलेबस डिस्कस किया था वहाँ पर हमने इसकी चर्चा की थी। तो इनमें जो है हम 20-20 लेसन प्लान बनवाते हैं। 20-20 लेसन प्लान में किसी कॉलेज में कुछ कम भी चल जाते हैं और किसी किसी कॉलेज में 25-30 तक भी पहुंच जाते हैं, लेकिन औसतन 20 लेसन प्लान बनाए जाते हैं अधिकतर कॉलेजों में। और जो जो है हर दिन आपको एक एक लेसन प्लान दोनों विषयों का पढ़ाना होता है और आपके टीचर उसे ऑब्जर्व करते हैं और उसमें जो कमियां होती हैं आपको बताते हैं। ये लेसन प्लान आप बच्चों की जिस क्लास में आपका घंटा है, सिक्स में, सेवेंथ में, एट में, नाइन्थ में, टेंथ में, जोन सी भी क्लास में है तो उस क्लास की बुक से आप लेसन प्लान बनाते हैं और अगले दिन को क्लास में पढ़ाते हैं। इस लेसन प्लान को कक्षा में पीछे रख देते हैं और आप बोर्ड पर पढ़ाते हैं। आपके टीचर देखते हैं कि आप लेसन प्लान के अकॉर्डिंग पढ़ा रहे हैं या नहीं पढ़ा रहे हैं, कोई कमी तो नहीं रह रही। जब ये 20 लेसन प्लान में आप पढ़ा कर निपुण हो जाते हैं तो इनमें से एक बेस्ट लेसन प्लान चुना जाता है दोनों ही सब्जेक्टों में से, और इस लेसन प्लान को हम अलग से बनाते हैं, एक एक दो लेसन प्लान फिर से अलग से बनाते हैं। जो यूनिवर्सिटी से आपके टीचर आते हैं तो फिर उनके सामने हम उन्हें उन लेसन प्लान को पढ़ते हैं और उनके आधार पर हमें नंबर दिए जाते हैं। तो इस तरीके की आपको ये बुक खरीदनी है, दो बीस बीस लेसन प्लान की और एक सिंगल सिंगल लेसन प्लान की, यानी कि चार लेसन प्लान की बुक आपको खरीदनी है। उसके बाद जो आप देखेंगे इसके में पहला जो पोर्शन होता है वो होता है आपका इंडेक्स का। इंडेक्स में आपका टॉपिक है, यहाँ पर टॉपिकों के नाम लिखे हुए हैं, ये डेट डालते हैं यहाँ पर, सीरियल नंबर एक से लेकर बीस तक, और यहाँ पर कक्षाओं के नंबर डले हुए हैं, कौन सी कक्षा के लेसन प्लान हैं ये। उसके बाद जो आपका आता है पहला पेज किसी भी लेसन प्लान का, हम यहाँ हिंदी से समझेंगे। हिंदी का एक लेसन प्लान लिया है हमने, लेसन प्लान नंबर चार कक्षा नौ के लिए हमने तैयार किया। दिनांक जिस दिन हम इसे पढ़ाएंगे उस दिन की दिनांक डाल देंगे। कालांश आपका दूसरा यानी जो आपका घंटा होता है, पीरियड बोलते हैं जिसे, और विद्यालय का नाम जहाँ पर टीचिंग चल रही है। मान लीजिए हमें नींव की ईंट पढ़ाना है। नींव की ईंट पढ़ाने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, सामान्य उद्देश्य लिखेंगे। सामान्य उद्देश्य, अब सामान्य उद्देश्य जो हिंदी के सामान्य उद्देश्य हैं सारे ही टॉपिकों में एक से रहेंगे, क्योंकि सामान्य उद्देश्य हमेशा हिंदी के एक ही रहते हैं। छात्रों के शब्द भंडार में वृद्धि करना, छात्रों को सशक्त अनुकरण वाचन में कुशल बनाना, छात्रों को गद्य में निहित अनुभूतियों का ज्ञान कराना, छात्रों को गद्य शैली का विकास कराना। तो ये सा, सारे सामान्य उद्देश्य हुए। लेकिन विशिष्ट उद्देश्य क्या होगा इस लेसन प्लान का? नींव की ईंट, ईंट के बारे में, नींव के बारे में यहाँ पर हम विशिष्ट रूप से समझाने की कोशिश करेंगे। ये उद्देश्य हमारा रहेगा। छात्र इमारतों एवं भवनों की नींव के विषय में जान सकें, ये हमारा मुख्य उद्देश्य है। छात्र नींव की ईंट पाठ का अध्ययन करेंगे और छात्र भवनों के नींव का महत्व समझ सकें, जो भवन की नींव होती है उनका महत्व समझ सकें, ये विशिष्ट उद्देश्य होंगे। उसके बाद अगला पॉइंट आता है आपका पूर्व ज्ञान यानी प्रीवियस नॉलेज। बच्चे को जो हम पढ़ा रहे हैं उसमें उसे प्रीवियस नॉलेज कितनी है, प्रीवियस नॉलेज यानी पूर्व ज्ञान से जोड़ के ही हम उसे आगे को पढ़ाना शुरू करते हैं। जहाँ तक वो जानता है उससे आगे को धीरे धीरे उसे उस ज्ञान को जोड़कर हम आगे को पढ़ाना शुरू करते हैं। उसके बाद हमारा अगला पॉइंट है सहायक सामग्री, टीचिंग एड्स। टीचिंग एड्स में आपके आते हैं चित्र, चार्ट, मॉडल, श्यामपट्ट, संकेत। इन्हें इनका प्रयोग करते हुए जो है हम अपने टीचिंग को बेहतर कर सकते हैं। अब अगला पेपर आपका कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। इस तरीके का पहला होता है आदा जिसे इनपुट बोलते हैं, प्रक्रिया जिसे प्रोसेस बोलते हैं, प्रदाय यानी जिसे आउटपुट बोलते हैं। इन तीन कॉलमों में जो है पहले जो इनपुट होती है, इनपुट में जो आपका होता है अपेक्षित व्यवहार में परिवर्तन करना होता है, पाठ्य पुस्तक पहला कॉलम होता है, उद्देश्य एवं विशिष्ट उनका विशिष्टीकरण, और दूसरे जो आपका प्रोसेस होता है उसमें शिक्षक की क्रियाएं, छात्र की क्रियाएं और कौन सी तकनीक का हमने प्रयोग किया, और जो आउटपुट है क्या उपलब्धि मिली हमें उसको देखते हैं, वास्तविक अधिगम उपलब्धि और उद्देश्य केंद्रित मूल्यांकन। जो हमने उद्देश्य बनाए थे, जो चीज़ हम सिखाना चाह रहे थे वो बच्चे ने सीखी है नहीं सीखी है, इसकी हम जांच करते हैं। तो यहाँ पर पहला पॉइंट हम डालेंगे पाठ्य वस्तु में जो इनपुट देंगे हम वो देंगे पूर्व ज्ञान पर आधारित प्रश्न। जो बच्चा पहले से ही जानता है उस पर आधारित प्रश्नों से शुरुआत करते हैं। इसका क्या उद्देश्य होता है? पूर्व ज्ञान का प्रत्यय स्मरण कराना कि हमें पूर्व ज्ञान की जानकारी होनी चाहिए बच्चे के, बच्चे को भी पता होना, मतलब बच्चे की जानकारी हमें होनी चाहिए, बच्चे को यहाँ तक आता है। इसके लिए हम क्या करेंगे, प्रस्तावना प्रश्न लेंगे। प्रस्तावना प्रश्नों में प्रश्नोत्तर विधि का प्रयोग किया जाएगा। तकनीक और साधन में प्रश्नोत्तर विधि ली हमने। ये प्रश्न पूछते समय हम जो है पहले प्रश्न का उत्तर जो आएगा उस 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 उत्तर से दूसरा प्रश्न बनाएंगे, उस प्रश्न से जो उत्तर आएगा उससे तीसरा प्रश्न बनाएंगे। इस तरीके से ये जो चैन चलती है। और तीसरे या चौथे प्रश्न में हम लाकर बच्चे को निरुत्तर या संभावित उत्तर देने के देने के लिए सोचते हैं। तो इसमें यहाँ पर पहला प्रश्न पूछा जाएगा, सामान्य लोग कहाँ पर निवास करते हैं? तो बच्चा कहेगा सामान्य लोग घरों व मकानों में निवास करते हैं। दूसरा प्रश्न आप पूछेंगे घर और मकान, यानी घर और मकान से हमने दूसरा प्रश्न बना दिया, का निर्माण किन किन वस्तुओं से होता है? घर और मकान का निर्माण सीमेंट, रेत, ईंट आदि से किया जाता है। जिस पर मकानों की दीवार टिकी रहती है उसका आधार को हम क्या कहते हैं? जिस पर मकानों की नींव टिकी रहती है उस पर, उस आधार को क्या कहते हैं? बच्चे ने कहा ईंट पर, किसी ने कहा नींव पर, तो संभावित उत्तर देता है बच्चा। तो आज जब संभावित उत्तर देता है तो यहाँ से हमारा टॉपिक निकल कर आ जाता है, जो टॉपिक हम यहाँ पर शुरू में डालते हैं। ये जो टॉपिक है ये हम हम बाद में डालते हैं जब हम टॉपिक निकल कर आता है कि आज हम जो है नींव की ईंट का अध्ययन करेंगे। तो ये हमारा हमारा जो है कथन होगा। अगला डालेंगे यहाँ पर नींव की ईंट और पूर्व ज्ञान को नींव की ईंट से जोड़ते हुए पढ़ेंगे। जो पहला ज्ञान है नींव की ईंट के बारे में उससे आगे को हम जोड़ते हुए पढ़ेंगे। उद्देश्य कथन क्या लिखेंगे, यानी शिक्षक की क्रिया क्या होगी इस कॉलम में। जिस आधार पर मकानों की दीवार टिकी रहती है उसे नींव कहते हैं। छात्रों आज हम नींव की ईंट के विषय में अध्ययन करेंगे, करेंगे पर ध्यान देंगे, यानी कि दोनों मिलकर अध्ययन करेंगे, ऐसे नहीं कराएंगे, नहीं कराएंगे शब्द गलत होता है। सभी छात्र ध्यानपूर्वक सुन रहे हैं छात्र शिक्षक की बात, और यहाँ कथन विधि का प्रयोग किया गया। अब क्या करेंगे, शिक्षक जो है आदर्श वाचन करेंगे यहाँ पर, यानी जो कहानी है या जो पाठ है उसे पढ़कर सुनाएंगे, उसे बच्चे सुनेंगे। उसके सुनने से क्या होगा, छात्रों की जो है श्रवण क्षमता में विकास होगा। इसका उद्देश्य क्या होता है, बच्चे की सुनने की क्षमता में विकास करना, सुनकर ग्रहण करने की क्षमता में विकास करना। इसमें अब अगला जो पॉइंट आता है, अब ये कॉलम सेम रहते हैं पूरे लेसन प्लान में। अगला पॉइंट आता है श्यामपट। श्यामपट का प्रयोग क्यों करते हैं, इसका क्या उद्देश्य होता है, लेखन क्षमता का विकास करना इसका मुख्य उद्देश्य होता है। श्यामपट पर हम क्या करते हैं, श्यामपट पर हम सारांश लिख देते हैं, कठिन शब्द लिख देते हैं, या जो मुख्य बिंदु होते हैं वो लिख सकते हैं हम। शिक्षक जो है मतलब आप छात्राध्यापक जिसे बोलते हैं, वो शिक्षक जो है यहाँ पर जो है ये चीज़ें लिखता है। और बच्चे क्या करते हैं, जिन बच्चों को आप पढ़ा रहे हैं, कठिन शब्दों के अर्थ छात्र अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखते हैं। इसमें लेखन विधि और शब्द अर्थ विधि का प्रयोग किया गया। इसके बाद आपका आता है गृह कार्य। गृह कार्य में क्या होता है, ज्ञान की पुष्टि करना, ज्ञान को पुष्ट करना, यानी कि जो बच्चे को पढ़ाया गया तो गृह कार्य देके क्या करते हैं, उस पढ़ाए हुए ज्ञान को पुष्ट करते हैं, मजबूत कर देते हैं। तो शिक्षक छात्रों को नींव की ईंट के प्रश्न उत्तर लिखने को कहता है। सभी छात्र नींव की ईंट के प्रश्नों को उत्तर लिखकर लाएंगे घर से। और इस गृह कार्य के बाद क्या होता है, पुनरावृत्ति को, इसके साथ साथ पुनरावृत्ति प्रश्न भी पूछ लिए जाते हैं। पुनरावृत्ति प्रश्न में जैसे कि जो नींव की ईंट नामक पाठ के लेखकों ने जो पढ़ा है उसी में से उनका पुनरावृत्ति यानी उनको रिवीजन करा दिया जाता है। तो इस तरीके से आपका एक लेसन प्लान यहाँ पर कंप्लीट होता है। उसके बाद आता है शिक्षक का काम। शिक्षक देखता है कि यहाँ पर पर्यवेक्षण का पेज होता है ये, यानी सुपरविजन करता है शिक्षक आपका जो क्लास में पीछे पीछे बैठे हुए होते हैं और आप पढ़ा रहे हैं, आपकी जो डायरी में वो देख के जाते हैं कि आपने जो है आपके में कॉन्फिडेंस कितना था, आप में के अंदर हाव भाव कैसे थे, आपका प्रसन्नचित्त था या नहीं था, भेष वेशभूषा कैसी थी, आपके लेखन क्षमता कैसी थी, स्पष्टता कैसी थी बोलने में। तो इस ये सब चीज़ें कोई सुधार की ज़रूरत होती है तो इधर पर हम नोट करवा देते हैं। तो इसके बाद जो है मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि यदि आपको और किसी विषय का कोई लेसन प्लान की डिस्कशन चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, और इसकी पीडीएफ चाहिए तो वो भी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर हमसे पीडीएफ हम ले सकते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, नमस्कार।